इस वीडियो में मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है एडमिशन class 6 का और जो क्लास 9 का, उसके बारे में मैं बात करूंगा। तो बिना टाइम गंवाए मैं सीधा मुद्दे पर आता हूं और आप देखना इस वीडियो को ध्यान से। अगर आपको class 6 में एडमिशन करवानी है तो जो कैंडिडेट है ना, उसका जो उम्र है वो 10 से 12 साल के बीच होना चाहिए। तो आप ये आइडेंटिफाई कैसे करोगे? तो आप बस इतना देखो कि जो उसका डेट ऑफ बर्थ है ना, वो 1 अप्रैल 2012 से लेके 31 मार्च 2014 के अंदर होना चाहिए। तो अगर इतने दिनों के, अगर इस दो डेट के बीच में अगर इसका डेट ऑफ बर्थ है तो वो एलिजिबल है कि वो फॉर्म अप्लाई कर सकता है। और गर्ल्स से रिलेटेड बातें यहाँ लिखी गई है कि जो एज क्राइटेरिया है ना बॉयज़ का, वो सेम होगा गर्ल के लिए भी, पर गर्ल का जो सीट है ना वो बहुत ही कम है। तो आप जो है वो सीट पहले जाकर चेक कर लें जिस स्कूल में आप एडमिशन करवाने वाले हैं, जिस सैनिक स्कूल में आप चाहते हैं कि एडमिशन हो, उसका पहले जाकर आप सीट चेक कर लें। सेकंड है, जिन बच्चों को क्लास 9 में एडमिशन करवानी है उसके लिए जो है ना उस उनका उम्र जो है वो 13 वर्ष से 15 वर्ष के बीच होना चाहिए। और यहाँ पे जो डेट ऑफ बर्थ मेंशन किया गया है तो उनका जन्म 1 अप्रैल 2009 से लेके 31 मार्च 2011 के बीच होना चाहिए। तो ऐसे बच्चे जो है वो एलिजिबल होंगे क्लास 9 के लिए। और जो क्लास 9 में एडमिशन होगा गर्ल्स का, उसका भी सेम क्राइटेरिया है, एज क्राइटेरिया सेम है बॉयज़ के जैसा, पर यहाँ पे भी कहा गया है कि आप जाकर पहले जिस स्कूल में एडमिशन करवाना चाह रहे हो उस स्कूल में आप ये चेक कर लो कि वहाँ पे सीट वैकेंट है या नहीं गर्ल्स के लिए। तो इन केस अगर आपको जानना है कि उस स्कूल में अगर सीट वैकेंट है या नहीं गर्ल्स के लिए, तो आप मुझे कमेंट करना, मैं आपके लिए जो भी होगा रिसर्च करके मैं आपको कमेंट कर दूंगा कि कितने सीट्स हैं वहाँ पे।